तो देखो बच्चों, इस बाजार लेसन में दो बच्चे हैं। लड़के का नाम है साहिल और लड़की का नाम है रमा। ये दोनों एक दूसरों से संवाद कर रहे हैं, यानी एक दूसरों से बातें कर रहे हैं। देखो क्या बात करते हैं ये इस लेसन में। फर्स्ट सेंटेंस, रमा, साहिल कल कहाँ गए थे? यहाँ पे रमा साहिल को पूछती है कि कहाँ गए थे। यहाँ पे रमा ने साहिल को क्वेश्चन पूछा है। ये देखो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है। तो रमा ने साहिल से पूछा कि कल कहाँ गए थे? यस्टरडे, कल का मतलब है यस्टरडे। यस्टरडे आप कहाँ गए थे? अभी साहिल ने कहा, मैं ताऊ जी ताई जी के साथ बाजार गया था। साहिल ने क्या कहा कि मैं ताऊ जी और ताई जी के साथ बाजार गया था। देखो बच्चों, ये है साहिल और जिनके साथ वो बाजार गया था वो है उनके ताऊ जी और ताई जी। ताऊ जी का मतलब बड़े चाचा और बड़ी चाची। पिताजी के बड़े भाई अपने चाचा जी मतलब ताऊ जी, और ताऊ जी की वाइफ हमारी ताई जी, बड़ी चाची। और देखो साहिल इस पुस्तक की दुकान से किताब, एक बुक खरीद रहा है। तो साहिल ने कहा कि मैं ताऊ जी और ताई जी के साथ बाजार गया था। रमा ने पूछा, बाजार से क्या लाए? रमा साहिल को दूसरा क्वेश्चन पूछती है। देखो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है कि तू बाजार गया था ना, तो मेरे लिए क्या लेकर आई? साहिल बोला, तुम्हारे लिए चित्रकथा की पुस्तक। देखो यहाँ पे ये है रमा और साहिल। जब रमा पूछती है कि साहिल तुम बाजार से मेरे लिए क्या लेकर आए, तभी साहिल उसे चित्रकथा की पुस्तक देता है और कहता है कि मैं तेरे लिए एक चित्रकथा की पुस्तक यानी स्टोरी बुक, चित्रकथा की पुस्तक मतलब स्टोरी बुक मैं तेरे लिए लाया हूँ। रमा उसे धन्यवाद कहती है, थैंक यू बोलती है, लेकिन फिर पूछती है पर मुझे क्यों नहीं ले गए? देखो यहाँ पे रमा ने तीसरा प्रश्न पूछा है। रमा उसे बुक के लिए धन्यवाद देती है, थैंक यू कहती है, लेकिन पूछती है कि मुझे क्यों नहीं लेके गए, मुझे भी आने का था, तुम मुझे क्यों नहीं लेके गए? साहिल बोला, माफ करना, भूल गया, मुझे माफ करो, आई एम सॉरी, मैं भूल गया।
रमा ने पूछा, फिर कब जाओगे? यहाँ पे रमा और एक क्वेश्चन पूछती है, देखो, फिर कब जाओगे? आप दोबारा नेक्स्ट टाइम कब जाओगे? तभी साहिल बोला, अब कल जाऊँगा। साहिल ने क्या बोला? कल जाऊँगा। देखो, यहाँ फ़र्स्ट क्वेश्चन में रमा ने पूछा, तुम कहाँ गए थे? तभी साहिल ने बोला, मैं कल बाज़ार गया था। और यहाँ भी बोल रहा है, मैं कल जाऊँगा। बाबा, बच्चों, यहाँ कल का मीनिंग अलग अलग है। यहाँ ये कल है यस्टरडे ये कल का मीनिंग है यस्टरडे मैं कल जाकर आया, मैं कल आया और यहाँ पे मैं कल जाऊँगा मतलब टुमारो I will go मैं कल जाऊँगा, यहाँ जाकर आया। इस कल का मतलब है मैं कल जाऊँगा। ये है, देखो, इस कल का मीनिंग है यस्टरडे और ये कल है टुमारो। देखो, रमा बोली तो मैं भी साथ चलूँगी। रमा साहिल को पूछती कि मैं भी तुम्हारे साथ आऊँगी। तू मुझे कल यस्टरडे तू गया था, मुझे नहीं लेके गया। अभी कल यानी टुमारो तू जा रहा है ना तो मैं भी तेरे साथ चलूँगी। साहिल बोला, ठीक है, ओके। परसों डॉली और आर्यन खेलने के लिए आने वाले हैं। डॉली और आर्यन इनके दोस्त हैं। तो साहिल ने कहा कि कल के बाद परसों डे आफ्टर टुमारो डॉली और आर्यन भी खेलने के लिए हमारे साथ आने वाले हैं। रमा बोली, वाह, अरे वाह। रमा खुश हुई क्योंकि उसे खेलने के लिए दोस्त मिलने वाले थे। तभी रमा बोली, अरे वाह, और कौन कौन आएँगे? और कौन कौन आएँगे? देखो यहाँ पे और एक क्वेश्चन पूछा है, और कौन कौन फिर हमारे साथ खेलने के लिए डॉली और आर्यन आने वाले हैं, तो और कोई आने वाले हैं? और कोई आएँगे? तभी साहिल बोला, आनंद और खुशी भी आएँगे। आनंद और खुशी भी उनके साथ आएँगे। यानी देखो, रमा और साहिल दोनों दोस्त हैं, उनके साथ खेलने के लिए डॉली और आर्यन कब आएँगे? परसों, डे आफ्टर टुमारो। और साहिल ने बोला आनंद और खुशी भी आएँगे, तो उनका ग्रुप और बढ़ गया। फिर आगे साहिल बोलता है कि रमा, तुम कितने प्रश्न पूछती हो? How many questions you are asking?
रमा बार बार उसे प्रश्न पूछती है। तभी साहिल बार बार आंसर देता है और लास्ट टाइम उसे कहता है कि रमा, तुम कितने क्वेश्चन पूछती हो? तो देखो बच्चों, इस लेसन में रमा ने कितने क्वेश्चन पूछे हैं? One two three four five. और तब बाद में साहिल उसे बोलता है तो रमा, तू कितने प्रश्न पूछती हो? तो देखो बच्चों, इस लेसन में क्या कहा गया है, आपको समझ में आया? मीनिंग समझ में आया आपको? ओके, चलो एक बार फिर से हम लोग देखते हैं कि देखो यहाँ पे जो ये लड़का है ये है साहिल और ये साहिल की चाची और चाचा है। साहिल के पिताजी के बड़े भाई उनके ताऊ जी और ताऊ जी की पत्नी है ताई जी। और साहिल यहाँ पुस्तक की दुकान पे एक पुस्तक ले रहा है, खरीद रहा है। अभी देखो, जब साहिल को रमा मिलती है तभी रमा साहिल को कहती है कि साहिल कल कहाँ गए थे? रमा साहिल को पूछती है कि साहिल कल कहाँ गए थे, मीन्स यस्टरडे आप कहाँ गए थे? तभी साहिल ने कहा, मैं ताऊ जी यानी चाचा, ताई जी मीन्स चाची, मैं चाचा चाची जी के साथ बाजार गया था यानी मार्केट गया था। रमा बोली, बाजार से क्या लाए? रमा साहिल को पूछती है कि बाजार से क्या लेकर आए? तभी साहिल ने कहा, तुम्हारे लिए चित्रकथा की पुस्तक। साहिल ने बोला, मैं तुम्हारे लिए चित्रकथा की पुस्तक यानी स्टोरी बुक लाया हूँ। ये देखो यहाँ पर ये है रमा और ये है साहिल। साहिल बाजार से रमा के लिए स्टोरी बुक लेकर आता है। स्टोरी बुक रमा लेती है। रमा उसे thank you कहती है, लेकिन आगे पूछती है कि मुझे क्यों नहीं लेके गए? मैं भी तुम्हारे साथ बाजार आना चाहती थी, मुझे क्यों नहीं लेके गए? साहिल बोला, माफ करना, सॉरी, भूल गया, मैं भूल गया। रमा बोली, फिर कब जाओगे? यानी अगली बार, नेक्स्ट टाइम आप कब जाओगे? तभी साहिल बोला, मैं कल जाऊंगा, मैं टुमारो जाऊंगा। तभी रमा बोली, मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगी। कल तू मुझे नहीं लेके गया, यस्टरडे तू मुझे नहीं लेके गया, अभी टुमारो तू जा रहा है ना, कल तू जा रहा है, तो मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगी।
साहिल ने कहा, ठीक है मतलब ओके। परसों परसों यानी डे आफ्टर टुमारो डॉली और आर्यन खेलने के लिए आने वाले हैं। साहिल ने कहा, कल के बाद परसों डॉली और आर्यन, ये देखो ये है डॉली और ये है आर्यन। तो साहिल ने कहा, परसों डॉली और आर्यन हमारे साथ खेलने के लिए आ रहे हैं। ये बात सुनकर रमा खुश हुई। अरे वाह, और कौन कौन आएँगे? हमारे साथ और कौन कौन आएँगे? तभी साहिल ने बोला, खुशी और आनंद भी आएँगे। रमा बार बार साहिल को क्वेश्चन पूछती है। तभी साहिल उसे बोलता है कि रमा, तुम कितने प्रश्न पूछती हो? साहिल बेचारा रमा के हर एक क्वेश्चन का आंसर देता है, लेकिन साहिल उसे पूछता है, तुम कितने क्वेश्चन पूछती हो? अभी देखो, यहाँ पे एक एक्टिविटी है। देखो, समझो और बताओ। देखो, कल, आज, कल, परसों। यहाँ पे कल का मतलब है यस्टरडे, आज मतलब टुडे, टुडे मीन्स प्रेजेंट, ये कल मीन्स पास्ट, और ये कल मतलब टुमारो, फ्यूचर, और ये परसों मतलब कल के बाद जो दिन आता है उसे परसों कहते हैं। तो देखो बच्चों, इफ टुडे इज मंडे, यदि आज सोमवार है तो सोमवार के पहले कौन सा दिन आया था, कौन सा दिन गया, कौन सा दिन गया? देन यहाँ पे रविवार। देखो रविवार जाने के बाद सोमवार आता है, तो आज सोमवार है, आज मंडे है, तो नेक्स्ट डे कौन सा रहेगा? सोमवार जाने के बाद दूसरा दिन कौन सा आएगा? मंगलवार। मंगलवार यानी ट्यूसडे, और मंगलवार के दिन परसों, तो परसों कौन सा दिन आएगा? डे आफ्टर टुमारो, बुधवार मीन्स वेनसडे विल कम। देखो बच्चों, यहाँ पे ये चार्ट देखो, ओके, इस चार्ट से आपको हम अभी पढ़ेंगे कि कल मीन्स यस्टरडे, कल, टुमारो और परसों में क्या डिफरेंस है, क्या फर्क है। तो देखो बच्चों, ये है आज का दिन मतलब टुडे, ये है कल, कल मतलब जो दिन गया, यस्टरडे। यहाँ पे ये भी कल है तो ये कल मतलब आने वाला दिन, अभी आज का दिन। देखो बच्चों, आप स्कूल में आते हैं, स्कूल से जाने के बाद आप लोग खेलते हैं, होमवर्क करते हैं, पढ़ाई करते हैं, खाना खाते हैं और दूसरा दिन सो जाने के बाद दूसरा दिन आता है, मीन्स वो है टुमारो। और यहाँ पे परसों मतलब डे आफ्टर टुमारो, आज मतलब टुडे प्रेजेंट, कल ये पास्ट है, जो दिन गया वो है कल, पास्ट है यस्टरडे। और यहाँ पे कल मतलब फ्यूचर, जो दिन आएगा, और परसों मतलब कल के बाद जो नेक्स्ट डे आएगा वो है टुमारो। अभी देखो, समझो आज सोमवार है तो सोमवार के पहले, सोमवार मतलब मंडे, मंडे के पहले कौन सा दिन गया? संडे। आज मंडे है, मंडे के बाद कल कौन सा दिन आएगा? मंगलवार यानी ट्यूसडे, और ट्यूसडे के बाद आएगा वेनसडे यानी बुधवार। Now second example, समझो आज शनिवार है, आज यदि सैटरडे है तो कल कौन सा दिन था? शुक्रवार यानी फ्राइडे। और कल कौन सा होगा? शनिवार का दिन जाने के बाद दूसरा दिन कौन सा आएगा? रविवार, और रविवार के बाद आएगा सोमवार। यहाँ पे है एग्जाम्पल थ्री, बुधवार। यदि आज बुधवार है, आज वेनसडे, तो बुधवार के पहला कौन सा दिन था? मंगलवार। और फिर बुधवार के बाद नेक्स्ट डे आएगा गुरुवार, और गुरुवार के बाद परसों का दिन रहेगा शुक्रवार। Then example four, आज यदि रविवार है, यदि आज संडे है तो कल कौन सा दिन होगा? रविवार जाने के बाद कल कौन सा दिन आएगा? टुमारो कौन सा दिन आएगा? सोमवार। सोमवार जाने के बाद आएगा मंगलवार। लेकिन यदि आज रविवार है तो कल कौन सा दिन था, मतलब कौन सा दिन गया? शनिवार। ओके, रविवार से पहले आता है शनिवार, रविवार के बाद आता है सोमवार, और सोमवार के बाद आता है मंगलवार। तो देखो बच्चों, आज, कल, कल और परसों में क्या फर्क है आपको समझ में आया? इसके लिए आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी कि यस्टरडे और टुमारो में क्या फर्क है।
ओके बच्चों तो इस लेसन में, बाजार लेसन में रमा और साहिल के डायलॉग्स के साथ साथ आज, कल कल और परसों के बारे में आपको बताया गया है। इनमें क्या फर्क है, दो कल में क्या डिफरेंस है, ये आपको इस लेसन में समझाया गया है। तो बच्चों, अभी मैंने आपको एक्सप्लेन किया, ये सेम चार्ट मैं नोट्स में भेज रही हूँ, आप प्लीज अच्छी तरह से ये लर्न करो और यस्टरडे और टुमारो में क्या फर्क है ये आप अच्छी तरह पहचानो। तो बच्चों, इसी चार्ट के साथ आज हम यहीं पर रुकते हैं। Thank you.